We are bear market apps, Phoenix on our side, we riding dust.
So hey guys this is host Hitesh Malviya welcome you to my youtube channel. आज के video में बात करने वाले हैं कि bitcoin का वापस फोक हो सकता है क्या। 2017-18 के टाइम पे bitcoin का एक फोक हुआ था, bitcoin की एक अपडेट के आने के बाद सेगविट करके bitcoin की अपडेट आई थी, जो अभी Taproot से जो पहले आई थी। तो सेगविट पे दो कम्युनिटी डिवाइड हो गई थी। ब्लॉक साइज़ का वहाँ पे डिस्कशन हुआ था, ब्लॉक साइज़ बढ़ाने की मांग कर रही थी एक कम्युनिटी, एक कम्युनिटी बढ़ाने की मांग नहीं कर रही थी। तो जब सेगविट एक्टिवेट हुआ तो उस केस में जो लोग दूसरे थे उन्होंने कि जो बड़े माइनिंग पुल थे उनके साथ हाथ मिला के उन्होंने फिर वहाँ पे फोक करवाया और फिर bitcoin कैश का जन्म हुआ। bitcoin कैश के बाद bitcoin एसवी आया, bitcoin गोल्ड आया, तो उसके भी आगे से आगे फोक होते रहे। तो ये माइनर आपस में you know kind of मिल के भी फोक कर लेते हैं। लाइक अगर bitcoin की नेटवर्क पे दस परसेंट माइनर ने डिसाइड किया, जो बड़े माइनर माइनिंग पूल उन्होंने डिसाइड किया कि हमको फोक करना है साइट, तो या फिर उनकी डिमांड मानी नहीं गई और उस केस में फोक करने की बात हुई, तो उस केस में वो कर सकते हैं। इथेरियम का भी आपने देखा होगा, इथेरियम का जब माइनिंग से स्टेकिंग हुआ था तो इथेरियम का फोक हुआ और ई टी एच डब्ल्यू करके लॉन्च हुआ। जो, जो माइनर वो लोग थे जो सेटिस्फाई नहीं थे, जो अगेंस्ट थे उस आइडिया से, उन्होंने फोक किया। और हालांकि उसकी प्राइस वाइस नहीं बढ़ती, वो सब अलग स्टोरी होती है। bitcoin कैश की प्राइस एक टाइम पे तो बढ़ी थी, बाद में वो भी डाउन है, सब डाउन है, तो वो एक अलग स्टोरी हो गई। पर यहाँ पे एक फोक का वापस सीन बन सकता है क्या, उसके बारे में बात करेंगे। एंड इस video में काफ़ी डिटेल समझेंगे कि bitcoin का जो कोर डेवलपर टीम है वो कौन सा है, कितने लोग डेवलप कर रहे हैं, कितने लोग bitcoin का कोर है वो मेंटेन करते हैं, किन के हाथ में bitcoin है, ये भी लोगों को आइडिया नहीं, तो वो भी इस video में बात करने वाले हैं। तो ये video एंड एंड तक ज़रूर देखिए, कुछ तो कुछ सीख के जाओगे, जो सीख के जाओगे काफ़ी कमाल होगा और काफ़ी मज़ा आएगा। तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं ये mempool dot space website, और ये पता लगाते हैं कि अभी bitcoin का नेटवर्क कितना कंजेस्टेड चल रहा है। आ, परसों तो ऑलमोस्ट चार लाख चालीस हज़ार के आसपास ट्रांजेक्शन जो थे वो अनकन्फर्म थे। अभी वो स्टेटस क्या चल रहा है, वो ऑलमोस्ट चार लाख के आसपास ही चल रहा है। तो अभी कंजेशन यहाँ से गया नहीं है। और फीस जो चल रही है Transaction Fees, वो no priority, low priority, medium priority, high priority के हिसाब से, तो अभी हाई प्रायोरिटी के हिसाब से नाइनटीन डॉलर चल रही है। ठीक है, तो यहाँ पे ये गैस फीस जो है वो काफ़ी राइज़ हुई है मेरे हिसाब से। किस टाइप से गैस फीस या Transaction Fees कहते हैं वैसे तो bitcoin में, किस टाइप से राइज़ हुई है, इसका अगर आपको चार्ट देखना हो तो ये एक बार देख लेते हैं ताकि आइडिया लगे कि पहले कितनी थी और अभी कितनी राइज़ हो गई। तो इसका चार्ट ये आ, मिल जाएगा, एक गूगल पे सर्च करते हैं तो I think यहाँ पे इसका चार्ट आपको मिल जाएगा। तो ये जैसे ये चार्ट देखते हैं, वाई चार्ट से ये चार्ट हमको दिया है कि bitcoin की Transaction Fees का ट्रेंड कैसे रहा है पिछले दिनों में। तो अभी देखो तो ये तीस डॉलर के आसपास चल रही है, ठीक है। और इसके नीचे सात तारीख को उन्नीस थी और ये आपका छः तारीख को आठ थी, पाँच को आठ थी और दो को सात थी, मतलब ये महीने ही बढ़ी है, लाइक काफ़ी ज़्यादा बढ़ी है। और ये चौबीस अप्रैल तक एक के आसपास ही थी, राइट। Transaction Fees एक डॉलर थी। इससे पहले एक स्पाइक यहाँ पे आया था ordinals के लॉन्च के बाद, तो यहाँ पे भी बढ़ी थी बट इतनी नहीं बढ़ी थी, लाइक तीन डॉलर तक गई थी। बट BRC20 के आने के बाद, क्योंकि BRC20 ऐसे टाइम पे आया था जिस टाइम पे हाइप चल रही थी मीम कॉइन की, अभी चली रही है, और वहाँ पे मीम कॉइन लॉन्च किए गए और मीम कॉइन का ऑलरेडी ट्रेंड था, तो वहाँ पे मार्केट पिक पकड़ लिया और टोकन में इन्वेस्टमेंट करने वाले लोग ज़्यादा है, तो वहाँ पे डिमांड ज़्यादा बन गई, राइट। ब्लॉक स्पेस का डिमांड काफ़ी बढ़ गया और कई लोगों ने ये जो मीम कॉइन है मिंट करने की कोशिश की और यहाँ पे एक रेस बन गई जो मिंटिंग वाले साइड पे काइंड ऑफ कि जितना जल्दी हो मिंट कर पाए। गैस फीस मार्केट होता है, मैं पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ, जो ज़्यादा पे करता है उसको माइनर अलाउ करता है कि आप अभी ट्रांजेक्शन कर सकते हो। तो फिर प्रायोरिटी लोगों ने बढ़ाना स्टार्ट कर दिया, तो काइंड ऑफ फीस ये मिंटिंग वाले सीन में तो सौ सौ डॉलर के ऊपर भी चली गई, तो वहाँ पे उसकी वजह से पूरा कंजेशन हो चुका है। बट ordinals के टाइम पे क्या है कि इतना कंजेशन वगैरह नहीं हुआ, हालांकि उस टाइम पे थोड़ा सा काइंड ऑफ नेटवर्क बिजी हुआ था, एक्टिविटी ट्रांजेक्शन की बढ़ी थी, बट इस टाइप के स्पाइक नहीं आए थे, क्योंकि ordinals kind of N F Ts है, एन एफ टीज़ का मार्केट छोटा है और ordinals थोड़ा टेक्निकल था, तो लोगों ने जो एन एफ टी वाले थे उसमें भी दस बीस परसेंट लोगों ने ही उसमें इंटरेस्ट लिया और एन एफ टी की कम्युनिटी तो काफ़ी छोटी। तो अभी क्या हुआ कि ordinals के टाइम से इवन ordinals आया इसलिए क्योंकि यहाँ पे लास्ट अपडेट जो था Taproot, उसने ऐसा काइंड ऑफ सिस्टम बना के दिया कि सिस्टम को यूज़ करके आप एन एफ टी और टोकन लॉन्च कर सकते हो। तो ब्लॉक स्पेस में एक जगह उन्होंने ऐसी खाली करके दी कि ये ब्लॉक स्पेस में एक खाली जगह इसको आप भर सकते हो और सतोशी के ऊपर इंस्क्राइब कर सकते हो। तो इसके और टेक्निकल में समझना है तो आप काइंड ऑफ इसका video देख सकते हो, मैं तो अपने अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से आपको बता रहा हूँ। तो इंस्क्रि-, तो इंस्क्रिप्शन का वहाँ पे फंडा आया, तो इंस्क्रिप्शन का फंडा आया तो वहाँ पे काइंड ऑफ जो फाइल स्टोरेज की तरह सेट्स को यूज़ किया जाने लगा, तो वहाँ पे आप अपना कंटेंट स्टोर कर सकते थे। तो इस टाइप से काइंड ऑफ टेक्स्ट स्टोरेज चालू हुआ और वैसे फिर ordinals का जन्म हुआ, फिर एन एफ टीज काइंड ऑफ जो है उनको आप इंस्क्राइब कर सकते थे सतोशिस पे। इस टाइप से वो सीन स्टार्ट हुआ और उस पर ही और एक एक्सपेरिमेंट कई लोग कर ही रहे थे। Ordinals was one of the experiment जो पॉसिबल था Taproot के अपग्रेड के बाद। अब Taproot ने जो ये काइंड ऑफ कैपेबिलिटी दी है ना bitcoin को, जिस पे आप डेटा स्टोर कर सकते हो, जिसके ऊपर आप स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट राइट कर सकते हो, इस टाइप की कैपेबिलिटी यहाँ पे काइंड ऑफ डिफाई की कैपेबिलिटी भी ऑलरेडी आ चुकी है। So you will see bitcoin के around because of this upgrade which is which is pushing innovation forward for Bitcoin. So you will see many different kind of applications. Meme coin was just the initial kind of, it was kind of an uh, experimental project, right? Initially कोई experiment हो रहा है तो उस पर थोड़ी बड़े project एकदम से आएंगे। कुछ लोग ऐसे बात करते हैं सर मीम कॉइन ही क्यों आए, तो भाई बीस तीस दिन ही हुए इसको पूरा BRC20 को पूरा काइंड ऑफ मार्केट में प्रॉपर तरीके से आए हुए हैं। और जो डेवलपर था उसने भी इतनी उम्मीद नहीं की होगी कि इतना ट्रैफिक भी आएगा। Developer was also like it on your own risk, right. उसने पहले चेतावनी Disclaimer डाला हुआ था।
तो बट ये कैसे एक काइंड ऑफ ट्रेंड के हिसाब से ना ये चीज़ें काफ़ी बड़ी हो गई। अब miners ने भी हो सकता है ये पूरा मीम कॉइन सीजन का कहीं ना कहीं किया हो, क्योंकि miners जो होते हैं वो भी कॉइन ट्रेडिंग ट्रेडिंग में काफ़ी पार्टिसिपेट करते हैं। ऐसा मत सोचना कि miners का यही काम है कि जो bitcoin रिवॉर्ड में मिल रहे हैं उससे ही अपना घर चला रहे हैं और कहीं इन्वेस्टमेंट नहीं करते हुए, ट्रेडिंग नहीं करते हुए। वो भी रिस्क लेते हैं, उनको भी जो उनका काइंड ऑफ एक कैपिटल रखा होता है कि जो कहीं ना कहीं एलोकेट करते हैं, और वो स्ट्रेटजी स्ट्रेटजिकली रिस्क लेते हैं। उनके पास स्ट्रेटजी होती है, उनके पास एडवांटेज होता है। They are miners right. वो किसी भी एम ई वी वाले बंदे के साथ टाई अप करके पैसा कमा सकते हैं इथेरियम के केस में। bitcoin के केस में भी काइंड ऑफ ब्लॉक प्रायोरिटी में प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो miners का तो गेम ही है। सो miners का ये कई बार ऐसा गेम होता है कि they also launch N F T token, वो हमें मालूम नहीं पड़ता, but it is very much possible कि वो ऐसा करते होंगे। तो उन्होंने ordinals के भी कई ऐसे प्रोजेक्ट लॉन्च किए होंगे, तो ordinals पे इतना कुछ हुआ नहीं। बट जहाँ पे ये मीम कॉइन का सीजन आया और it was, if you may believe और you may not believe, it's your call, but I believe it was an exit liquidity for a lot of miners, right. So miners ने इतना टाइम से पैसा नहीं कमाया और थोड़ा कैपिटल उसको रन करने के लिए उन्होंने ये एक लिक्विडिटी की तरह इसको यूज़ किया है, ये इनकी लिक्विडिटी थी, ये मेरी अंडरस्टैंडिंग है। और यहाँ पे वो सीन तो है ही है कि miners ने यहाँ पे काइंड ऑफ इसका फ़ायदा उठाया, तो वो एक बात हो सकती है। तो ये काफ़ी बड़ी चीज़ हो गई, तो जो उन्होंने सोचा नहीं था उससे ज़्यादा लोड आ गया सिस्टम पे, और उसकी वजह से bitcoin नेटवर्क पे फ़र्क आ गया। और bitcoin नेटवर्क पे जब फ़र्क आता है, bitcoin का नेटवर्क इतना कंजेस्टेड हो जाता है, तो फिर bitcoin कम्युनिटी काफ़ी लोग जाग जाते हैं। तो अभी पूरी सेना जाग गई है एंड they are like कि आधे लोग बोले कि ये तो डीडोस अटैक हो गया, bitcoin नेटवर्क पे स्पामिंग हो रहा है, तो ये स्पामिंग नहीं होना चाहिए, क्योंकि स्पामिंग को रोकने के लिए उन्होंने हैशकैश यूज़ किया था। हैशकैश का जो एल्गोरिथम है प्रूफ ऑफ वर्क, वो इनिशियली स्पामिंग रोकने के लिए यूज़ होता था। तो स्पामिंग का तो ऑलरेडी bitcoin में ऐसा कि स्पामिंग नहीं होनी चाहिए, तो वही चीज़ हो रही है काइंड ऑफ, तो वहाँ पे भी इनका थोड़ा सीन वैसा हो रहा है। सो यहाँ पे डिवाइडेड हो गई है, और उसमें अभी कौन लोग इसके फेवर में, कौन लोग इसके फेवर में नहीं है, वो तो बाद में लाइक आप bitcoin टॉक फोरम में जाके डिस्कशंस देख सकते हो, उससे आइडिया लग सकता है। बट अल्टीमेटली अगर आपको वैसा पता लगाना कि अगर bitcoin का डेवलपमेंट कौन हैंडल करता है, कौन इसके कोर डेवलपर है, कौन इसको मेंटेन करता होगा, तो वो मैं अभी आपको दिखाता हूँ, क्योंकि ये आइडिया अभी काफ़ी कम लोगों को होगा। मेरे हिसाब से जो bitcoin के काइंड ऑफ मैक्सी हो गए तो उनको शायद पता हो, बट पब्लिक नॉलेज में लोगों को इसका इतना आइडिया नहीं है। सो, मैंने थोड़ा सा अपनी साइड से गिटहब पे जाके वैसे तो देख सकते हो, काफ़ी सिंपल है, जो डेवलपर लोग हैं उनको आई थिंक ऑलरेडी पता होगा ये चीज़। तो bitcoin कोर का गिटहब चेक करो और उसमें फिर आपको 16 मेंबर मिलेंगे। तो ये सारे जो है कोर कंट्रीब्यूटर टीम मेंबर कह सकते हो। और यहाँ पे bitcoin कोर की टीम में एक तो मेंटेन करने वाले लोग हैं और सेकंड कंट्रीब्यूटर्स है। तो कंट्रीब्यूटर्स काइंड ऑफ जो डेवलपर हो गए और मेंटेनर्स काइंड ऑफ जो टेस्टिंग वाले बंदे हो गए, तो वो टेस्ट करते, फाइनल अप्रूव करते, फिर जाके वो आगे अपडेट जो है वो शिफ्ट होती है। तो इस टाइप की ये दो मेन यहाँ पे काइंड ऑफ इनके अंदर सब टीम है और उसमें 16 लोग काम कर रहे हैं। तो 4 लोग तो मेंटेनर है और 12 लोग जो है कंट्रीब्यूटर है। इस टाइप का यहाँ पे उनका पूरा bitcoin कोर का टीम का ऐसा सीन है, ठीक है। तो ये आप देख सकते हो, उनका नाम वगैरह डाल के यहाँ पे देख सकते हो। तो अभी हुआ ये है कि ये जो ल्यूक करके बंदा है ना, सो ये ल्यूक करके बंदा है, इसने काइंड uh, ऑफ एक मीडिया रिलीज में भी एक स्टेटमेंट दिया है कि he was against the idea of ordinals and he didn't like ordinals. तो उसके हिसाब से उसको लगता है कि ये कंजेशन काफ़ी आगे और बढ़ सकता है bitcoin पे, इस टाइप से काइंड ऑफ ये ट्रांजेक्शन्स काफ़ी इस टाइप से बढ़ते रहे और डिफाई का इकोसिस्टम बनाना है प्रैक्टिकली तो ब्लॉक स्पेस उस टाइप से कैपेबल नहीं है, ब्लॉकचेन नेटवर्क इतना कैपेबल नहीं है, एल वन नहीं है, जैसे इथेरियम के भी लिमिटेशन है इसके भी लिमिटेशन है। तो ट्रांजेक्शन तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा आगे जाके वैसा होगा तो, तो Transaction Fees काफ़ी ज़्यादा बढ़ सकती है, राइट? और हमेशा इत-, इतनी रह सकती है, इससे भी ज़्यादा एक पॉइंट पे बढ़ सकती है। उस केस में क्या करोगे? जनता थोड़ी ना हमेशा इतनी Transaction Fees देगी, राइट? अगर मास स्केल पे ये हो, सक्सेसफुल होना तो वैसा होगा नहीं। तो यहाँ पे हाइप, हाइप जब तक हाइप चल रही तब तो लोग दे रहे हैं, ठीक है, अभी BRC20 की हाइप है तो आप भी दे रहे होगे, बट हाइप थोड़ी सी डेड होगी तो लोग नहीं देंगे, इतना गैस फीस नहीं देते लोग। तो वैसा सीन हो जाएगा तो उस केस में काइंड ऑफ वो एक उनका ऐसा मानना है, इसलिए उन्होंने अपोजिट साइड जो चूज़ की है। अब कुछ लोग तो उनकी साइड में आए गए, उनकी जो बात है उससे सहमत भी हो गए। सो उसका आपको थोड़ा वॉच करना पड़ेगा। न्यूज़ वगैरह आ जा, आ जाएगी वैसे तो, आप ये फॉलो करो, ये डेवलपमेंट काफ़ी हॉट है, तो आप ट्विटर पे भी फॉलो करोगे तो आपको इसका आइडिया लग जाएगा। सो यहाँ पे bitcoin कम्युनिटी ने इसके ऊपर काइंड ऑफ रिएक्ट भी किया है और लोग अपने अपने रिएक्शन भी दे रहे हैं। So it is civil war you know within bitcoin core developer. तो ये bitcoin Core developer जो 16 लोग हैं उसमें से ये हो सकता है फ्यूचर में कोर डेवलपर आपस में डिसाइड करे काइंड ऑफ सोलह में से जहाँ पे you know ये आपके स-, 9 लोग एग्री होते हैं तो वहाँ पे you know वो चीज़ हो सकती है। तो देखते हैं लोग क्या डिसाइड करते हैं। तो डेवलपमेंट साइड का गेम है, तो जो डेवलपर है उसमें काइंड ये पूरा चीज़ जा सकता है, उनको डिसाइड करना है कि ये आगे जाके इसको रखना है नहीं रखना है। तो मेरे हिसाब से ऐसा डेवलपमेंट हो सकता है फ्यूचर में। और माइनर अपोज कर सकते हैं इसलिए क्योंकि miners को तो मज़े है ना, miners के तो अभी इतने मज़े है कि उनके Transaction Fees से वो इतने कमा रहे हैं कि ब्लॉक रिवॉर्ड उनका कम आ रहा है, Transaction Fees से वो ज़्यादा कमा रहा है, ऐसा सीन हो रहा है। और पहली बार ऐसा इस टाइप का काइंड ऑफ Transaction Fees उनका बढ़ा है। सो miners भी चाहेंगे कि ये चले, मतलब यहाँ पे miners ये चाहेंगे कि ये जो BRC20 का और, और जो भी यहाँ पे इनोवेशन होए Taproot के ऊपर वो होते रहे, इंस्क्रिप्शन और होते रहे और हमारा धंधा आगे बढ़ता रहे। और एट द सेम टाइम जो को bitcoin Core developers है, कॉन्ट्रीब्यूटर है, वो ये सोचेगा कि यार यहाँ पे टेक्निकल लेवल पे ये थोड़ा सा चैलेंजिंग लग सकता है, इसकी वजह से bitcoin नेटवर्क इफेक्ट हो सकता है और उसको हम इफेक्ट नहीं करना चाहते। उस केस में इसको कॉल आउट कर सकते हैं। और ऐसे सॉल्यूशंस ऑलरेडी डिस्कस किए जा चुके हैं जो like kind of propose solution है, तो ये चीज़ को रिमूव करने के लिए कि ये कैपेबिलिटी हटाने के लिए। बट अभी सीन ऐसा है कि, अम, miners का गेम ऐसा है कि वो ये चाहते हैं कि ordinals रहे, और अगर ordinals वहाँ से जाता है, अगर डेवलपर ऐसा बोलते हैं, तो miners हो सकता है कि एक फोक की डिमांड करे, एक नया ब्लॉकचेन वहाँ से निकाले अपने लिए। सो वो तो खैर काफ़ी वैसा हो सकता है, वो डिपेंड करता है, निकाल भी ले, सक्सेसफुल हो नहीं हो वो तो अलग स्टोरी, जैसे ई टी एच डब्ल्यू का हुआ था तो वैसा यहाँ पे भी चार पांच माइनर ऐसे कर सकते हैं, छोटा सा फोक कर सकते हैं, वो अलग स्टोरी है, बट ऐसी पॉसिबिलिटी बन सकती है। तो ये वॉच करो इसको कि किस टाइप से डेवलपमेंट होता है। रेडिट को वॉच करो, ट्विटर को वॉच करो कि bitcoin के कोर डेवलपर क्या बोलते हैं, उनको उनकी प्रोफाइल आपको यहाँ से मिल जाएगी, मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। उनके इवेंट ट्विटर पे फॉलो करके चेक भी कर सकते हो क्या बात कर रहे हो, तो आपको आइडिया लगता रहेगा। So that is all from my side in this video. I hope आपको video यूजफुल लगा होगा, इंसाइटफुल लगा होगा, कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। video अच्छा लगा हो तो video को लाइक करो, video को शेयर करो अपने दोस्तों के साथ। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, बेल आइकन पर क्लिक करना ताकि फ्यूचर में और वीडियोस के अपडेट आपको मिलते रहे। मिलते रहे video में जल्दी। Thank you.